हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with Bholi में। आज हम बनाने वाले हैं छोले भटूरे। इसका कोई सीज़न नहीं होता, ये आप कभी भी बनाएं और कभी भी खाएं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 2 कटोरी मैदा लिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा कटोरी से थोड़ा सा कम यहाँ पर मैंने दही डाला है। दही थोड़ी खट्टी है। अब इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने 1 टेबल स्पून बेकिंग पाउडर डाला है। अब इसी के ऊपर ही हमें गर्म पानी डालना है। तो देखिए, जैसे ही मैंने गर्म पानी डाला, बेकिंग पाउडर रिएक्ट करना शुरू हो चुकी है, एकदम बबल्स ही आने लगी इसमें। अब इसे हाथ से मिक्स कर लेंगे हम। तो हल्के हाथ से अभी हमें इसे मिक्स करना है बस। और ये जैसे ही इकट्ठी हो जाए, इसे हमें अच्छे से मसल मसल करके इसका अच्छा सा डो बनाना है। और इस तरह से आप पटकते जाइए इसे, ताकि इसके अंदर में अच्छे से एयर भर जाए और हमारे जो भटूरे हैं वो बहुत ही अच्छे से फूले। तो इसके लिए बहुत ही ज़रूरी स्टेप है ये। इस तरह से आप पटकते हुए इसे अच्छे से मसल लीजिए। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगा करके इसे चिकना कर लीजिए और इसे बहुत देर तक हमें मसलना है इस तरह से पटकते हुए। और आप जितना इसे मसलेंगे और जितना इस तरह से पटकेंगे, आपके भटूरे उतने ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे, एकदम नरम और एकदम फूले फूले से। तो लगभग मैंने इसे 10 मिनट तक ऐसे ही पटक पटक करके इसकी मालिश की है अच्छे से, और अब ये एकदम रेडी है। तो अब इसे हम एक गीले कपड़े से ढक करके रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे लगभग 20 मिनट के लिए। और जब तक ये रेस्ट हो रही तब तक हम छोले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में तेल डाल दिया है। 4 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर तेल डाल दिया है। अब 1 टेबल स्पून इसमें जीरा डालेंगे, 1 तेज़पत्ती, 1 स्टार फूल, 2 इंच दालचीनी का टुकड़ा है, 1 बड़ी इलायची है। जैसे ही मसाले थोड़े से भून जाए, इसमें हम अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट डाल देंगे। तो यहाँ पर 2 बड़े साइज़ के प्याज लिए थे मैंने, 8-10 लहसुन की कलियाँ थी और 1 इंच अदरक का टुकड़ा था। तीनों को मैंने अच्छे से पीस लिया था। अब जैसे ही प्याज अच्छे से भून जाए और मसाले ने देखिए तेल छोड़ना स्टार्ट कर दी है। अब यहीं पर हम 3 कटे हुए टमाटर डाल देंगे और 2 हरी मिर्च है, इसे मैंने ऐसे ही रफली तोड़ दिया है। अब इसमें 2 टेबल स्पून धनिया का पाउडर डालेंगे, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर है और 1 टेबल स्पून ही यहाँ पर मैंने हल्दी का पाउडर डाला है। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। अब मसाले अच्छे से पक जाएं इसके लिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला यहाँ पर। मिक्स कर लेंगे और इसे पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। तो लगभग मैंने 5 से 6 मिनट के लिए इसे भून लिया है और मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब इसी में हम उबले हुए चने डाल देंगे।
मसालों के साथ ही हमें चने को भी भून लेना है थोड़ी देर के लिए। यहीं पर 1 टेबल स्पून मैंने कसूरी मेथी डाला है। आधा टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा गरम मसाला है। मसालों के साथ में हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और वापस से 2-3 मिनट के लिए हम इसे ढक करके छोड़ देंगे ताकि जो मसाले हैं वो चने अच्छे से एब्जॉर्ब कर लें। तो ये देखिए मसालों के साथ में मैंने इसे भून लिया है। अब इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल देंगे, जितना आपको गाढ़ा या पतला रखना है उसके हिसाब से, और वापस से इसे 7-8 मिनट के लिए पका लेंगे। तो छोले हमारी बन कर के तैयार है, इसे रखते हैं हम साइड में। और अब चलिए भटूरे का आटा चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए एकदम से एकदम नरम है ये अभी। वापस से इसे हम थोड़ी देर के लिए मसल लेते हैं इस तरह से पटकते हुए, और इसे हम चिकना कर लेंगे। तो ये देखिए इसके अंदर एकदम अच्छे से एयर भर चुकी है। अब हाथ में थोड़ा सा आटा लगा लेंगे और इस तरह से इसकी छोटी छोटी लोई बना लेंगे। तो जितना बड़ा आपको भटूरे बनाना है उतने साइज़ का आप लोई काट लीजिए यहाँ पर। और थोड़ा सा सूखा मैदा लगाते हुए हम इसे बेल लेंगे। तो ये मैदा है, सिकुड़ती है, तो इसलिए आप चकले को घुमाते जाइए इस तरह से, और भटूरे को बार बार नहीं उठाना है हमें, नहीं तो ये वापस से सिकुड़ जाती है। तो इस तरह आप चकला को घुमाते जाइए और एकदम इक्वल हमें बेलना है इसे, कहीं से मोटा या कहीं से पतला नहीं रखना है। अगर आप एकदम पतला कर देंगे तो भी ये फूलती नहीं है भटूरे, तो हल्का सा मोटा रखना है इसे। तो ये देखिए इस तरह से आप सारे भटूरे बेल लीजिए। और बेल करके हमें बहुत सारा रखना नहीं है, इकट्ठा करके इसे डायरेक्ट तेल पे डालते जाना है। तो तेल हमारा अच्छा गर्म हो गया है। अब इसमें भटूरे डालते जाएंगे और इस तरह से आप कलछी से दबाते जाइए। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से आपकी सारी भटूरे जो है इसी तरह से फूलती जाएगी। तो जितना अच्छा आप आटा को गूँथते हैं उतनी ही अच्छी आपके भटूरे फूलते हैं और उतनी ही saft बनेगी। इसके ऊपर हल्का हल्का सा गरम तेल डालते जाइए। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारी भटूरे फूल करके आई है। तो दूसरा भी डाल देंगे हम इसी तरह से। एक बार कलछी से इसे दबाते दबाते हुए इस तरह से हम तेल उछाल करके डालेंगे इसमें। और ये देखिए तो जितना भी भटूरे हमने बनाया सारी की सारी इसी तरह से फूल करके वापस आएगी।
और बहुत ही अच्छी हमारी भटूरे बन करके तैयार है। और ये खाने में भी एकदम नरम और बहुत ही टेस्टी है। तो आप सेम इसी तरीके से बनाएंगे तो आपके भी भटूरे सारे इसी तरह से फूलेंगे। ये देखिए एकदम सॉफ्ट बनी है हमारी भटूरे और छोले भी तैयार है। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।